चाहे तुमको जिंदगी के अंदर कहीं भी सक्सेसफुल बनना हो, चाहे जॉब के अंदर, बिजनेस के अंदर, स्टार्टअप के अंदर, रिलेशनशिप्स के अंदर, तुमको ना शून्य से शुरू करना होता है। अब तुम कहोगे कि भैया शून्य से स्टार्ट करने का मतलब क्या है? लोग तो कहते हैं कि हमको वन से स्टार्ट करना है, पर आप कह रहे हो कि शून्य से स्टार्ट करना है। यस, आपको शून्य से ही स्टार्ट करना है, क्योंकि जो शून्य स्टेट होती है ना, उसी को हम मेडिटेटिव स्टेट कहते हैं। अब आप कहोगे कि भैया ये तो शायद हमने कहीं भी नहीं सुना। क्योंकि तुमने इसलिए नहीं सुना क्योंकि तुम शिक्षित इंसान नहीं हो अभी, अभी तुम थोड़े बहुत अशिक्षित इंसान हो। तो शून्य स्टेट क्या होती है, राइट? इसको मेडिटेटिव स्टेट कहते हैं। और जब इस दुनिया के अंदर शून्य का आविष्कार हुआ था, जो आर्यभट्ट ने करा था, ये मैथमेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बड़ा आविष्कार था, पर ये स्पिरिचुअल पॉइंट ऑफ व्यू से उससे भी बड़ा आविष्कार था, क्योंकि आर्यभट्ट ने ये समझाया था कि जिंदगी के अंदर अगर तुमको आगे पहुंचना है ना, तो तुमको शून्य पर ही रहना पड़ेगा, तुमको शून्य पर ही सवार रहना पड़ेगा। क्योंकि शून्य स्टेट को हम इंग्लिश के अंदर कह देते हैं न्यूट्रल स्टेट। अब इसका मतलब ये होता है कि चाहे तुम्हारी जिंदगी के अंदर दुख आए चाहे खुश आए, तुम्हारी जो मेंटल स्टेट होनी चाहिए वो एकदम स्थिर होनी चाहिए, वो एक ही जगह पर होनी चाहिए, वो इधर से उधर नहीं जानी चाहिए। क्योंकि आपने अक्सर देखा होगा जब भी आप गुस्से के अंदर होते हो तब आप गलत डिसीजंस लोगे, खुशी के अंदर होते हो तब भी गलत डिसीजंस लोगे। वो उस समय पे आपको वो डिसीजन बहुत अच्छा लगेगा कि यार ये तो मैंने बहुत अच्छा डिसीजन ले लिया, पर इन रियलिटी आगे चल के वो बहुत ही गलत रिजल्ट आता है उसका। आपने भी कई बार एक्सपीरियंस करा होगा कि आपने, आपको किसी पे प्यार आ रहा है, आपको किसी पे खुशी आ रही है, किसी ने आपको खुश कर दिया है और आपने कुछ डिसीजन ले लिया और वो डिसीजन ने लास्ट में आपको पता लगा, थोड़े दिनों बाद पता लगा कि यार ये मेरे को डिसीजन नहीं लेना चाहिए था। ये स्पेशली कॉर्पोरेट के अंदर ही मार्केटिंग के लोग करते हैं, राइट? मार्केटिंग के अंदर लोग क्या करते हैं, एडवर्टाइजिंग के अंदर क्या करते हैं, क्योंकि मेरी वीडियोस से आपको जिस भी फील्ड के अंदर हो ना, सब फील्ड की आपको नॉलेज मिलने वाली है, चाहे वो marketing, job, business, startup, entrepreneurship, spirituality, self improvement, confidence, tough mindset, सब चीजों की, क्योंकि मैं हर चीज को रिलेट कर दूंगा। नाउ अब तुमने एडवर्टीजमेंट्स देखी होंगी, एडवर्टीजमेंट्स के अंदर क्या होता है, वो तुम्हारे इमोशंस को हाई करता है, तुमको खुशी फील करवाते हैं और उसी बेसिस पर तुम वो प्रोडक्ट जाकर लेते हो, राइट? तो वो खुशी के अंदर लिया हुआ डिसीजन तो गलत हुआ। Same with the anger, anger के अंदर भी आप जितने भी डिसीजन लेते हो वो गलत होते हैं, दुख के अंदर भी आप जितने भी डिसीजन होते हो वो गलत होते हैं। तो इस सीरीज के अंदर मेरी पांच या छह वीडियोस होने वाली हैं, इसमें हम different different types of meditation के बारे में बात करने वाले हैं। तो उससे पहले पहले सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि राइट, क्योंकि that's the only thing I ask you, subscribe कर दो। और इंस्टाग्राम पर हमारा क्या चैनल है, the shikhshit talks, अभी इसमें ये 681 के दिखा रहा है, पर हमारे 650 के हो चुके हैं और एक दो महीने के अंदर हम मिलियन भी क्रॉस कर जाएंगे। So do support it and do share it, subscribe करना मत भूलना। Okay, now the thing is, हाँ अब पहले हम आते हैं दैट इस video के अंदर हम क्या क्या बात करेंगे, that what is meditation, meditation क्या होती है और क्यों करनी चाहिए तुमको meditation, क्यों सीखना चाहिए meditation, और कितने तरीके की meditation मैं तुमको इस सीरीज के अंदर सिखाने वाला हूं। क्योंकि देखो आपको एक चीज समझना है, जो meditation होती है ना वो 108 तरीके की होती है, पर meditation हर स्टेज के लिए अलग तरीके की होती है। मेरे को जिस जिस स्टेजेस की meditation आती है, जिन स्टेजेस के meditation को यूज करके मैंने अपनी पर्सनैलिटी डेवलप करी, अपने स्टार्टअप्स बिल्ड करे हैं, बिजनेसेस बिल्ड करे हैं, अपना ये यूट्यूब चैनल बिल्ड करा है, कम्युनिकेशन स्किल्स बिल्ड करा है, इमोशनल इंटेलिजेंस बिल्ड करा है, मैं वही सब meditation तुमको सिखाने वाला हूँ जिससे कि तुम इस जगह से यहां तक पहुंच पाओ। जब तुम यहां पर पहुंच जाओगे फिर उसके बाद तुम ऑटोमेटिकली तुम अपने लिए कोई और गुरु ढूंढ लोगे जो तुमको और हायर लेवल के meditation सिखाएगा। मैं तुमको ये प्रॉमिस नहीं करता कि मैं तुमको बिल्कुल ही एकदम स्पिरिचुअली एनलाइटमेंट कर दूंगा, क्योंकि I am not a fake guru, right, I am not a fake teacher जो तुमको वो चीजें बताएगा जो चीजें मैंने खुद से एक्सपीरियंस नहीं करी है, जो चीजें मैंने खुद से नहीं पाई है, राइट। तो पहला पॉइंट आता है that what is meditation. Meditation होता है एक शून्य स्टेट, थोड़ी देर पहले बताया स्थिरता, स्थिरता कि आपके जो विचार हैं आपके कंट्रोल के अंदर आ जाएं, आप जो चीज सोचना चाहो वो चीज सोच पाओ। अब इसमें meditation का मतलब ये नहीं होता है कि आपके विचार ही चले जाएं, ये बहुत ही एक्सट्रीम लेवल की meditation होती है जिसमें जितने भी यूथ हैं वो बहुत कंफ्यूज कर जाते हैं। ये बहुत ही आखिर के लेवल की meditation होती है जो बिल्कुल अंत में आती है, जिसमें तुम एक थॉटलेसनेस स्टेज पे चले जाते हो। और थॉटलेसनेस स्टेज पे जाने से पहले तुमको मेटेरियलिस्टिक चीजों को भी एक्सपीरियंस करना होता है, राइट। मेटेरियलिस्टिक चीजें जैसे जॉब हो गया, मनी हो गया, रिलेशनशिप्स हो गए, उसके बाद तुम उस स्टेज पर पहुंचते हो जब तुम्हारी थॉटलेसनेस स्टेज आ सकती है। वो भी एक सही गुरु तुमको बताएगा, कोई यूट्यूब पर तुमको नहीं बताएगा, कोई Courses के अंदर तुमको नहीं बताएगा, क्योंकि वो थॉटलेसनेस स्टेज ना एक इंडिविजुअल टीचिंग होती है। उसके लिए तुमको उस काबिल बनना पड़ेगा और उस काबिल बनने के लिए तुमको वहां तक पहुंचना पड़ेगा, और तुम वहां तक तभी पहुंचोगे जब तुम अलग-अलग चीजों को एक्सपीरियंस करोगे। तुम जॉब को एक्सपीरियंस करोगे, बिजनेस को एक्सपीरियंस करोगे, हार्ट ब्रेक को एक्सपीरियंस करोगे, इस दुनिया के जितने भी इमोशंस है ना, जब तक तुम इन सबको एक्सपीरियंस नहीं कर लो, कर लेते तब तक तुम एनलाइटनमेंट की स्टेज तक नहीं पहुंचोगे। और ये पर्सनल चॉइस है, तुम जबरदस्ती एनलाइटमेंट स्टेज पे नहीं पहुंच सकते हो, क्योंकि इंटरनेट पे आजकल बहुत लोग बता रहे हैं कि एनलाइटमेंट ऐसा हो जाता है, वैसे हो जाता है। इतना आसान होता ना तो हर कोई कर रहा होता है एनलाइटमेंट, एनलाइटमेंट के Courses बिक रहे होते हैं, बुक्स बिक रही होती, पर ऐसा नहीं होता। गौतम बुद्ध ने एनलाइटमेंट का रास्ता तभी अपनाया था जब उन्होंने सारी चीजें एक्सपीरियंस कर ली, तो उन्होंने दुख एक्सपीरियंस कर लिया था, उन्होंने मनी एक्सपीरियंस कर लिया था, उन्होंने सुख एक्सपीरियंस कर लिया था। उसी के बाद उनको पता लगा था यार ये सब चीजों के अंदर तो वैल्यू है ही नहीं, पर अभी तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है। अभी तुम्हारे पास हो सकता है जॉब नहीं हो सकता तुमने मनी एक्सपीरियंस नहीं करा हो सकता है तुमने अच्छे रिलेशनशिप्स एक्सपीरियंस नहीं कर रहे हो, पर तुम ये चाहते हो कि यार हम एकदम से एनलाइटमेंट की स्टेज पे चले जाएं। और अगर जो भी इंसान तुमको वहां पर लेके जाना चाहता है, जो भी इंसान तुमसे ये कहता है कि पढ़ाई छोड़ दो, जॉब छोड़ दो, बिजनेस छोड़ दो, पैसे छोड़ दो और सारी मटेरियलिस्टिक चीजें छोड़ दो, वो तुमको फुद्दू बना रहा है। यस you are right, वो तुमको लिटरली फुद्दू बना रहा है, राइट। जितने भी लोग ये सब बोलते हैं कि तुमको सब चीजें छोड़ना है, आप उनसे पूछो, उनसे सवाल करो कि आप लोग ये सब चीजें क्यों नहीं छोड़ रहे हो? आपने इतना बड़े प्रोडक्शन हाउसेस बना रखे हैं, इनके अंदर फाइनेंस लगता है, इनके अंदर मेटलिस्टिक चीजें लगती हैं, इनके अंदर इकोनॉमिक्स लगती हैं, तो तुमने क्यों नहीं छोड़ा? तुम हमको क्यों छोड़ने के लिए कहते हो? ठीक है, तो इसलिए छोड़ना कुछ भी नहीं, पहले एक्सपीरियंस करो। एक्सपीरियंस करने के बाद उसके बाद जब तुम्हारे अंदर से आएगा ना कि नहीं यार इसके अंदर मजा नहीं है, तब उसके बाद उसका त्याग कर दो। अपना एक इस तरीके का माइंडसेट तुमको बनाना है कि सब कुछ की त्याग करने के लिए ही सब कुछ पाना है। एक बार फिर से कि त्याग करने के लिए ही सब कुछ पाना है, पहले पा तो लो, पहले पा तो लो। उसके लिए Meditation काम आता है, क्योंकि Meditation तुमको स्थिरता पे लेके जाता है, तुमको तुम्हारे गोल्स के पास लेके जाता है, तुमको तुम्हारे विजन्स के पास लेके जाता है, तुमको तुम्हारे ड्रीम्स के पास लेके जाता है। अगर तुम सिर्फ पानी पी रहे हो और तुम्हारा सारा ध्यान उस पानी पर है तो वो भी तुम्हारे लिए Meditation है। अगर तुम सिर्फ खाना खा रहे हो और अगर तुम्हारा सारा ध्यान उस खाने की तरफ है तो वो भी तुम्हारे लिए Meditation है। अगर मैं तुमको अभी सिखा रहा हूं, अगर मैं वीडियो बना रहा हूं, तो ये मेरे लिए Meditation है, क्योंकि मैं एकाग्रता से वीडियो बना रहा हूं। मेरा सारा फोकस सिर्फ वीडियो बनाने पर है, मेरे, मेरा फोकस इधर उधर नहीं है। इसको हम एकाग्रता कहते हैं, इसको हम Meditation कहते हैं कि एक चीज एक बारी के अंदर करना, समझे? नाउ फिर आता है Why Meditation. Why Meditation इसलिए क्योंकि ये तुमको तुम्हारे गोल्स के पास लेके जाएगा, तुम्हारी पोटेंशियल को इंक्रीज करेगा। एक ह्यूमन एक बहुत ही मैजिकल बीइंग है, बहुत ही पावरफुल बीइंग है। Meditation तुमको तुम्हारा स्ट्रेस खत्म नहीं करती, Meditation तुमको तुम्हारा प्रॉब्लम खत्म नहीं करती, Meditation एक तुम्हारे माइंड पर एक बुलेट प्रूफिंग कर देती है, जिससे कि तुम्हारे लाइफ में कुछ भी आए तुम उसको आसानी से हैंडल कर पाओ। अगर कोई स्पेशल ओकेजन आ रहा है, अगर कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं, कोई चैलेंजेस आ रहे हैं, तुम उनको एक स्थिर दिमाग से टैकल कर पाओ, स्थिर दिमाग से टैकल कर पाओ। एक बहुत ही अच्छी सेइंग है कि सबसे ज्यादा पावरफुल वॉरियर वॉर के अंदर वही होता है जो काम होता है, जो स्थिर होता है, क्योंकि स्थिरता जब तुम्हारे मस्तिष्क में रहेगी, जब तुम्हारे माइंड में रहेगी, तुम तभी चीजों को अचीव कर पाओगे। इमोशनल व्यक्ति कभी भी चीजों को अचीव नहीं कर सकता। अब इमोशनल, जब मैं ये कह रहा हूं कि इमोशंस, तब इसका मतलब ये है कि तुमको इमोशंस को सप्रेस नहीं करना है, तुमको उस इमोशन को फील करना है और उस इमोशन को राइट जगह पर चैनलाइज करना है। जब मैं कहता हूं कि इमोशनल कंट्रोल करना है तुमको, तो इमोशनल कंट्रोल का मतलब ये नहीं होता कि तुमको खुशी हो रही है तो तुम सप्रेस कर दो कि नहीं, सप्रेस नहीं करना है, उसको एक्सपीरियंस करके कहां पर इस्तेमाल करना है, कहां पर इस्तेमाल नहीं करना, वो सब तुमको Meditation से ही समझ में आएगा। तुम किताब पढ़ रहे हो वो भी तुम्हारे लिए ध्यान है, तुम अभी मेरे को सुन रहे हो वो भी तुम्हारे लिए ध्यान है।
राइट। तो एक्सपीरियंस करो, पर सही तरीके से एक्सपीरियंस करने को Meditation कहते हैं, राइट। नाउ अब आता है कि Meditation कितने तरीके की होती है। Meditation 108 तरीके की Meditation होती है जो अब तक एक्सप्लोर करी गई हैं, पर हर एक स्टेज के लिए अलग Meditation है। तुम लेवल 10 पर बिना लेवल 1 को क्रॉस करे नहीं जा सकते, समझे? लेवल 10 पर बिना लेवल 1 को क्रॉस करे बिना तुम नहीं जा सकते। पहले तुमको लेवल 1 पर चीज़ों को एक्सपीरियंस करना होगा, चैलेंजेस फेस करने होंगे, उसके बाद तुम लेवल 2 पर जाओगे, फिर तुम लेवल 3 पर जाओगे, फिर लेवल 5 पर जाओगे, ऐसे ही तुम लेवल 10 तक जाओगे, समझे? पहली Meditation आती है आपकी Mindful Meditation. Mindful Meditation का मतलब यह है कि तुम जो भी चीज़ कर रहे हो तुम एक Mindfulness के साथ कर रहे हो। तुमको उसके नेगेटिव भी पता है, तुमको उसके पॉजिटिव भी पता है, तुमको उसके नेगेटिव भी पता है, तुमको उसके पॉजिटिव भी पता है। अब तुम कहोगे कि भैया यार ऐसा कैसे होता है? ऐसा ही होता है, हर एक चीज़ का नेगेटिव भी होता है, पॉजिटिव भी होता है। ये तुमको मैं Mindful Meditation वाले लेक्चर के अंदर सिखाऊंगा, तो सब्सक्राइब कर लो। डेली वीडियोस आएंगी, डेली शिक्षित बनाऊंगा, ठीक है। सब्सक्राइब जरूर करना है, क्योंकि फिर तुम उल्टे सीधे लोगों के वीडियोस देखोगे और तुम अपने आप को डिस्ट्रैक्ट कर लोगे, अपने दिमाग के अंदर तुम जंक भर लोगे, फिर तुम अशिक्षित हो जाओगे, ठीक है। सबसे आसान लैंग्वेज के अंदर सिखाऊंगा। फिर आता है आपका love kindness meditation. Love kindness meditation आप कहोगे भैया ये तो हमने पहले कभी भी नहीं सुना। ये सब, ये भी इंपॉर्टेंट, देखो सारी तरह की Meditation इंपॉर्टेंट है। ये बहुत सारी Meditation प्रैक्टिसेस का कॉम्बिनेशन है। एक एक सीख कर जब तुम सबको एक साथ यूज करोगे ना, तब तुमको आगे बढ़ने से, तुमको तुम्हारे गोल्स को अचीव करने से कोई भी नहीं रोक सकता, कोई भी। इस Meditation के अंदर हम दूसरों के प्रति प्यार भावना को बढ़ाते हैं, चाहे वो तुम्हारे कलीग्स हो, चाहे वो तुम्हारे फैमिली मेंबर्स हो, चाहे वो एनिमल्स हो, किसी के भी लिए। कि जब तक इंसान के अंदर वो प्रेम भावना नहीं होगी ना, मैं प्रेम कह रहा हूं, मैं लस्ट नहीं कह रहा, मैं प्लेजर नहीं कह रहा, मैं प्रेम कह रहा हूं, मैं लव कह रहा हूं, प्यार कह रहा हूं मैं, समझे? जब तक ये वाली Meditation नहीं करोगे तब तक तुम प्यार को एक्सपीरियंस नहीं कर पाओगे। मेजॉरिटी ऑफ द लोग नहीं कर पाते एक्सपीरियंस, वो रिलेशनशिप्स के अंदर चले जाते हैं, वो बाउंडेशंस के अंदर चले जाते हैं, वो टैग लगा देते हैं कि ये मेरा हस्बैंड है, ये मेरी वाइफ है, ये मेरी गर्लफ्रेंड है, ये मेरा बॉयफ्रेंड है, ये मेरा बेटा है, ये मेरी बेटी है, ये मेरा कुछ भी है। 90% लोग बिना प्यार को एक्सपीरियंस करे मर जाते हैं। अब तुम कह रहे हो कि भैया मैंने तो एक्सपीरियंस करा, तुमने नहीं करा, तुमने नहीं करा है। जो तुमने एक्सपीरियंस करा है ना, जो बाहर से जो चीज़ आती है उसको हम प्लेजर कहते हैं। Love is all about giving, love is not about taking. ये गुरु मंत्र पकड़ लो। अगर तुमको किसी से प्रेम है ना, तुम सिर्फ उसको दोगे, तुम उससे कुछ मांगोगे नहीं, तुम उससे कुछ, उससे कुछ एक्सपेक्ट नहीं करोगे कि मेरे लिए ये करे, ये मेरे लिए को बाहर लेके जाए, मेरे को गिफ्ट करे, नहीं, कुछ भी नहीं। प्रेम is all about love, is all about giving, और वो मैं तुमको लव काइंडनेस वाले Meditation के अंदर सिखाने वाला हूं। ओके, नेक्स्ट आता है आपका Guided Meditation. Guided Meditation के अंदर आपके पास एक गुरु होता है, काफ़ी आजकल यूट्यूब पर बहुत Guided Meditation होने लगा है, वो आपको बताते हैं कि क्या करना है, कैसे थॉट्स करने हैं, आपके ब्रेन के अंदर रीप्रोग्रामिंग चलती रहेगी सबकॉन्शियसली। अगेन अगेन एक और चीज़ है, अगर तुमको अपनी लाइफ के अंदर इंप्रूव करना है, अच्छे से स्पीड में इंप्रूव करना है, क्योंकि तुम इंप्रूव तो कर ही रहे हो, अगर स्पीड के अंदर इंप्रूव करना है, कम्युनिकेशन स्किल सीखनी है, इमोशनल इंटेलिजेंस सीखना है, टफ माइंडसेट सीखना है, अपने अपने पेन को ख़त्म करना है, उसको रिस्ट्रक्चर करना है, तो डिस्क्रिप्शन के अंदर Courses के लिंक्स हैं, जल्दी से जाओ। और फ्री लेक्चर भी है ग्यारह घंटे का, वो देखो पहले, उसके बाद डिसाइड करना कि तुमको इस कोर्स के अंदर एनरोल करना ही नहीं करना। ये पूरा एक सौ दस घंटे का कोर्स है, सारी चीज़ें तुमको नीचे मिल जाएंगी। ओके, नाउ फिर उसके बाद आता है आपका Guided Meditation. Guided Meditation के अंदर लोग तुमको गाइड करते हैं कि क्या करना है, कैसे विचार करना है, कैसे विचार नहीं करना है। ये बहुत ही बिगनर वाला स्टेज पे होता है, पर हाँ इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं। ओके, फिर हम उसके बाद वाली वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं Yog Nidra, जिसको हम आजकल नैप भी बोलने लगे हैं लोग कि मैं नैप ले रहा हूं। Yog Nidra हर एक उस इंसान के लिए है जिसको ज़्यादा काम करना है, जिसको ज़्यादा पढ़ाई करनी है, जिसको अपने ब्रेन के फंक्शनिंग को ज़्यादा करना है, अपने बॉडी के फंक्शनिंग को ज़्यादा करना है। तुम चार घंटे सो जाओ, ठीक है, चार घंटे सोने के बाद अपना छः सात घंटे काम करो, उसके बाद सिर्फ आधा घंटे का Yog Nidra कर लो, राइट। Yog Nidra भी आपको समझाऊंगा, और तब तुम्हारी बॉडी फिर से बारह घंटे के लिए चार्ज हो जाएगी, फिर से बारह घंटे के लिए चार्ज हो जाएगी। काफ़ी सारे लोगों ने ट्राई करा नैप लेने का, पर वो नैप लेना चाहते हैं पर वो एकदम से सो जाते हैं, सो डोंट वरी, वो प्रॉब्लम भी तुम्हारी सॉल्व हो जाएगी। फिर उसके बाद आता है Visualisation Meditation. ये सबसे आखिर की Meditation है, जब तुम guided meditation, minded mindful meditation, love kindness meditation और Yog Nidra meditation, जब तुम इन सब चीज़ों को अच्छे से करने लगोगे, उसके बाद तुम मैनिफेस्ट कर पाओगे, उसके बाद तुम विजुअलाइज कर पाओगे चीज़ों को, अपने गोल्स को, अपने रिलेशनशिप्स को, अपने हस्बैंड को, अपने वाइफ को, अपनी गर्लफ्रेंड को, अपनी ड्रीम लाइफ को। उससे पहले तुम नहीं कर सकते हो, समझे, उससे पहले तुम नहीं कर सकते हो। अगेन, अगर तुमको जल्दी से करना है, जल्दी से सीखना है, एनरोल करो एंड सब्सक्राइब कर देना। डेली वीडियोस आएंगी नौ बज के नौ मिनट पे, ठीक है, नौ बज के नौ मिनट पे। डेली कमेंट्स करना है कि तुमने पूरी वीडियो देखी या नहीं देखी। डेली अपने आप को संकल्प देना है कि मुझको पूरी वीडियो देखनी है, पूरा लेक्चर देखना है, नोट्स बनाना है, और फिर इंस्टाग्राम पर जाके अपनी स्टोरी लगा के मेरे को टैग करना है। मैं तुमको देखूंगा, मैं तुमको रिप्लाई करूंगा इंस्टाग्राम पर, मैं तुमको अप्रिशिएट करूंगा तुम्हारे एफर्ट्स को। अगर कोई तुमको अप्रिशिएट नहीं कर रहा ना, शिक्षित अप्रिशिएट करेगा, द शिखर चौधरी अप्रिशिएट करेगा। I am with you, क्योंकि ये मेरा संकल्प है कि मेरे को आने वाले एक साल के अंदर दस लाख लोगों को शिक्षित बनाना है। वो दस लाख लोग पूरे देश को शिक्षित बनाएंगे, क्योंकि जब तुम शिक्षित बनते हो ना, तुम्हारे आसपास के जितने भी लोग होते हैं वो सब शिक्षित बनते हैं। मेरे को तुम लोगों की, तुम लोगों को मेंटली टफ बनाना है।
तुम लोगों को मेंटली टफ बनाना है जिससे कि तुम आरे अंदर जो हिडन पोटेंशियल, जो हिडन शक्तियां वो सारी बाहर निकल के आए और तुम उससे इस देश को, इस दुनिया को, इस ह्यूमैनिटी को आगे बढ़ाओ। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करो, क्योंकि मैं चाहता हूं कि ये Meditation की सीरीज ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें और अपने दिमाग को मजबूत बनाएं, एक शिक्षित मेंटालिटी क्रिएट करें जिससे कि अपने माँ बाप को एक अच्छी लाइफ दे पाए और खुद को अच्छी लाइफ दे पाए। अभी मैं चलता हूं, कल को नौ बज के नौ मिनट पे मिलते हैं। स्टे शिक्षित।